मुख्यमंत्री योगी अधित्यनात की गर्दन काटने की धमकी देने वाला आरोपी आया पुलिस की गिरख्त में बिगत 20 अगस्त को सोशल मीडिया पर दूसे फेक पेज बना कर दी धमकी संजे सेनी नाम के आरोपी ने फेक फेस्बुक पेज बना कर दी थी मुख्यमंत्री को धम की योगी की गर्दन कार्डने पर दो करोड देने की कहीती बात मुरदबाद के मजुला थाना इलाके का रहने वाला है आरोपी आज जैसा की विज़त आप लोगो की कुछ टाइम केले एक आत्प्रकाश परड़ित नाम की एक आईडी बनी थी जिसमें तेरा आठ से लेके सफरा आठ तक मुक्यमंत्री जी पतान मंत्री जी और देश की विरुद अलग अलग टाइप की कमेंट्स कोस्ट किये गये थे जिस पर शिकायश्री और एक बुकदमा लिखा गया था चेसोस्ती बटाबाइस सिविल लाइन्स में और उसमें साइबर सेल अमारे और सल्वलांस ने बहुत महनत अथक प्रयास करके एक व्यक्ति को गिरफतार किया है व्यक्ति का नाम संजे सैनी है और यह रहने वाला तुशालपुर्थाना मजोला का रहने वाला है और यह इसम यह खांदी बनाई थी एक बहुत पुराना नंबर घॉस प्रकाश झांता उसको अप्लोड कर दिया था उसमें ताकि आतप्रकाश भसे और इसमें उस तो साइबहुत करि जो पोस्ट स्टी वह अप加入 करी और इसमें बहूत ही इच्छा गाम वह थैश्पुर्स सेलंस फिल ल यह इसकी हिस्ट्री यह थी कि जो यह संजे सैनी है यह एक महिला से लड़की से प्यार करता था और इसका मानना था कि आद्परकाश पंडित है उसकी वज़े से इसकी शादी नहीं हो रही है तो उस चीज का यह बदला निकालने के लिए इसने इसको फसानी की योजना बनाई और यह कार्षिया गया है, पर इसे बाद्ट परकाष के पुराने नंबर को उसमें शो करके एक नखली आई डी बनाई गया थी, जिसमें आदप्रकाष का पुराना नंबर था जिसे यह सिद्ध हो जाए कि आद परकाष ही यह डी चला रहा था बढ़ ही असल बात यह थिए ल तो आपको नहीं पता लगता है कि दूसरी डिवाइस में क्या हो रहा है बट आप इन गुट फेत आप वाइफाई का प्रियोप करने दिया था मोई कुछ इसका कोई टेकनिकल बैकगराउंड नहीं है इतना मुश्किल कारी नहीं है जैसे कि आप लोग जान पर थोड़ा सामय लगा डेटा वगया निकालने में बट बहुत ही अच्छा कारी में टीम ने किया है